नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए MP Post Office Bharti 2020 के समय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और डिमांडिंग वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो के अंतर्गत हम आज आपसे चर्चा करने वाले हैं कि जीडीएस, बीपीएम और एबीपीएम पोस्ट के लिए आपको कितनी सैलरी मिलेगी। आप लोगों की ये भी चर्चा करेंगे कि साल में आप लोगों का कितना इंक्रीमेंट होगा, कितने परसेंट आप लोगों की सैलरी बढ़ेगी और आप लोगों को कब कब कितना बोनस मिलेगा। इन सब पूर्ण चीज़ों पर डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आप सभी भाई बहनों से गुजारिश होगा वीडियो को देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है जिसमें आप लोगों की सैलरी पे हम पूरा डिस्कशन करेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि 10 साल के बाद आप लोगों की जो सैलरी होगी वो लगभग 25 से 30 हज़ार के बीच में पहुंच जाएगी। तो आखिर ऐसा कैसे, तो ये डिटेल में मैं आपको बाकायदा समझाऊंगा। तो आपसे गुजारिश होगा वीडियो को अंत तक देखें और MP Post Office Bharti 2020 के संबंध में जो भी अपडेट चाहिए सबसे पहले आपको मिलेंगे अपने ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल से। तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन कर लीजिए ऑल, और साथ में दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मैं आपको पहले तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर आया हूं। यहाँ पे बीपीएम, एबीपीएम और डाक सेवक की जो पोस्ट है उसके लिए जो सैलरी है वो कुछ इस प्रकार से दी है, जिसमें आप लोगों को बारह बारह हज़ार रुपये दी है बीपीएम की और दस हज़ार रुपये दी है एबीपीएम की। वहीं पे अगर आप लोगों को बात करेंगे TRC for five hour level two की बात करें तो बीपीएम को मिलेगी चौदह हज़ार पाँच सौ और एबीपीएम और डाक सेवक को मिलेगी बारह हज़ार। तो ये दो दो आप लोगों की पे स्केल कैसी है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा डाउट है तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना। दोस्तों यहाँ पर दो आप लोगों की जो वैकेंसी होती है उसमें दो स्लैब होते हैं। पहला होता है चार घंटे का स्लैब, दूसरा होता है पाँच घंटे का स्लैब। मतलब मैं समझा देता हूँ कि मान लीजिए कि आपने जिस लोकेशन में अप्लाई किया है उस लोकेशन में आप लोग दो एबीपीएम हो, मतलब आप लोग दो डाकिया हो, दो डाक सेवक हो, लेकिन वहाँ पे काम ज़्यादा नहीं आता, जिसके तहत वहाँ पे जो आप लोगों को ज्वाइनिंग मिलेगी वो फोर आवर्स वाले स्लैब के अनुसार मिलेगी, यानी कि आपको वहाँ पे दोनों को चार चार घंटे का काम करना होगा। इस चार घंटे के काम करने के लिए आपको सैलरी बीपीएम वाले पोस्ट के लिए मिलेगा बारह हज़ार रुपये और डाक सेवक या एबीपीएम वाले पोस्ट के लिए मिलेगा दस हज़ार रुपये दोनों व्यक्तियों को। और वहीं पर अगर आप लोगों की जो एरिया है उसमें काम बहुत ज़्यादा है और फिर भी आप लोग दो ही लोग हैं तो आप लोगों को पाँच घंटे वाले स्लैब के अनुसार यानी कि लेवल टू के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी, जिसमें आप लोग दोनों को पाँच पाँच घंटे का काम करना होगा। उसके लिए आपको सैलरी बारह से बढ़कर चौदह हज़ार पाँच सौ मिलेगी बीपीएम के लिए और एबीपीएम या डाक सेवक के लिए दस हज़ार से बढ़कर बारह हज़ार मिलेगी आप लोगों को इन दोनों पदों के लिए। तो दोस्तों ये है आप लोगों के दो तरह के स्लैब, तो इस स्लैब के अनुसार आपको मिलेगी। अब बात करेंगे स्लैब आपको कैसे मिलेंगे, तो स्लैब आपको ऑटोमेटिकली लोकेशन के हिसाब से मिलते हैं, इसको आपको सिलेक्ट करने का कोई ऑप्शन नहीं होता। अब दूसरी चीज़ पर अगर हम बात करें कि मान लीजिए कि आप लोगों को स्लैब वन के हिसाब से ही ज्वाइनिंग मिली तो बीपीएम के पद के लिए आपको बारह हज़ार रुपये मिलेंगे और एबीपीएम के पद के लिए आपको दस हज़ार रुपये मिलेंगे लेवल वन के हिसाब से, आप लोगों का जो स्लैब होगा उसके हिसाब से। वहीं पर अगर हम आपसे बात करें कि आप लोगों की स्टार्टिंग सैलरी मान लीजिए ये है, तो यहाँ पे इंक्रीमेंट क्या होगा दोस्तों, साल में आप लोगों के दो इंक्रीमेंट होते हैं जो कि लगभग चार से पाँच परसेंट या तीन परसेंट के भी हो सकते हैं। As per the central government के रूल के हिसाब से आप लोगों के जो इंक्रीमेंट होते हैं वो हर साल आप लोगों के दो बार बढ़ते हैं। पहला आप लोगों का होता है जुलाई के महीने में और दूसरा होता है आप लोगों के जनवरी के महीने में। ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों के दो इंक्रीमेंट होते हैं लगभग, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार होता है उसके हिसाब से आपके इंक्रीमेंट होते हैं। तो ये तो आपके दो इंक्रीमेंट हो गए साल में। बात करेंगे सैलरी, तो सैलरी आपके हर एक साल में, यानी कि हर एक साल में आप लोगों की जो सैलरी होगी वो बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपये के बीच में बढ़ती है, यानी कि आप लोगों की इतनी सैलरी हर साल बढ़नी ही बढ़नी है। तो मान लीजिए दोस्तों, अगर आप बीपीएम पोस्ट पे हैं और आपकी बारह हज़ार सैलरी है और आप एबीपीएम पोस्ट पे हैं तो आपकी दस हज़ार सैलरी है। तो यहाँ पे दोस्तों एक साल के बाद आपकी सैलरी यहाँ पे हो जाएगी आप लोगों की तेरह हज़ार दो सौ रुपये। अगर आपके बारह सौ रुपये बढ़ते हैं तो यहाँ हो जाएगी आप लोगों की इतनी रुपये। तो यानी कि दोस्तों आपकी एक साल में बारह सौ से लगभग तेरह पंद्रह सौ के बीच में सैलरी बढ़ती है। मान लीजिए कम से कम बारह सौ बढ़ती है। तो दोस्तों ऐसे दस साल में आप लोगों की जो सैलरी होगी वो बारह हज़ार बढ़ेगी, यानी कि आपकी टोटल जो सैलरी दस साल के बाद होगी वो आप लोगों की ए बी पी एम के लिए देखा जाए तो आप लोगों की यहाँ पे हो जाएगी बाईस हज़ार रुपये, और अगर बी पी एम के लिए देखा जाए तो यहाँ पे हो जाएगी आपकी चौबीस हज़ार रुपये। यानी कि आपने कुछ भी नहीं किया, आपकी दस साल पीछे सैलरी इतनी हो जाएगी। बीस साल के पीछे इसकी दोबारा से डबल कर लीजिए। तो ये तो आप लोगों का एक सीधा साधा इंक्रीमेंट मैंने बताया जो कि हर साल आपको मिलता है। ये सारी डिटेल्स मैं आपको जो बता रहा हूँ बिल्कुल आप लोगों की जो एक्यूरेट डिटेल्स है, जो पिछली बार लड़के सेलेक्ट हुए हैं उनके अनुसार उन्होंने मुझे बताया है। तो दोस्तों यहाँ पर तो आपकी इंक्रीमेंट की बात हो गई। अब बात करेंगे बोनस की, तो बोनस भी इसमें आपको मिलता है। जैसे कि दिवाली पे आप मैं बता दूँ तो दिवाली पे जो लड़कों को बोनस मिला है वो बारह से लेकर आपको पंद्रह हज़ार रुपये के महीना आपको जो बोनस मिलता है दिवाली के टाइम पे। यानी कि आप लोगों के लिए देखी जाए तो काफ़ी सारी फैसिलिटी है इसमें, बहुत सारी चीज़ें हैं। और दूसरी चीज़ दोस्तों, स्लैब वन के लिए आपको सिर्फ चार घंटे का काम है और स्लैब टू के लिए आपको सिर्फ पाँच घंटे का काम है, ज़्यादा काम भी नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो अपनी तैयारी भी कर सकते हैं। इसमें डिपार्टमेंटल एग्जाम भी होते हैं, जैसे मैं आपको बता दूं डिपार्टमेंटल एग्जाम इसमें तीन साल के बाद होते हैं। तीन साल के बाद इसमें एम टी एस के पद के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। एम टी एस का पद बाबू का पद होता है, डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद होता है। बहुत अच्छी वैकेंसी है, इसमें कंपटीशन भी कम होता है, तो ये सारे बी पी एम और ए बी पी एम वाले ही इसमें अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों अगर उम्मीद करता हूँ आपको खबर अच्छी लगी हो, कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। मैंने लिखना हो सका आपको पूरी डिटेल्स प्रोवाइड करा दी। आपसे गुजारिश होगा इसी प्रकार की महत्वपूर्ण वीडियो प्राप्त करने के लिए सबसे पहले तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।